Welcome दोस्तों, मैं हूं Advocate Jitendra. आज के वीडियो के अंदर maintenance को लेकर चर्चा करने वाला हूं। आज के वीडियो में बताने वाला हूं कि आप पत्नी को maintenance dene se kese bach sakte hain, आप पत्नी का maintenance कैसे बंद करवा सकते हैं। यहाँ पे आपकी कोई गलती भी नहीं है, बिना वजह आपको पत्नी को maintenance देना पड़ रहा है। आप यहाँ पे इस मुसीबत के अंदर फंस चुके हैं। यहाँ पे आप पत्नी को रखना चाहते हैं, अपने साथ में रखना चाहते हैं, पत्नी आपको बिना वजह छोड़ के मायके चली गई है, वहाँ पे जाके आपके ऊपर maintenance का केस कर दी है, कोर्ट के द्वारा आपके ऊपर maintenance लगा दिया गया है और आपकी यहाँ पे कम सैलरी होते हुए भी आप उस सैलरी या उस इनकम में से आप पत्नी को maintenance दे रहे हैं। तो यहाँ पे आप बहुत बड़ी मुसीबत के अंदर फंस चुके हैं। तो इस मुसीबत से आपको कैसे बाहर निकलना है, यहाँ पे ये जानकारी भी बताऊंगा। या फिर आपकी पत्नी आपके ऊपर maintenance का केस करने वाली है तो उस स्थिति में आप उस maintenance को कैसे रुकवा सकते हैं, उस maintenance को कैसे बंद करवा सकते हैं, पूरी प्रक्रिया आपको इस वीडियो के अंदर मिलेगी। बहुत ही खास और बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, बिल्कुल अंत तक आपको ये वीडियो देखना है, पूरी जानकारी आपके समझ में आ जाएगी। उससे पहले बता दूं, इस चैनल को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe भी कीजिए, बेल आइकन दबाइए, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिए। मेरे से अगर बात करना चाहते हैं, कोई भी लीगल प्रॉब्लम है तो स्क्रीन के ऊपर मेरे नंबर शो हो रहे हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नंबर दिए गए हैं, अपॉइंटमेंट बुक करवा के डायरेक्ट कॉल के ऊपर मेरे से बात कर सकते हैं, अपनी लीगल प्रॉब्लम का सोल्यूशन पा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैं क्लियर कर देता हूँ कि maintenance एक गले की हड्डी है जो जल्दी से ही निकल नहीं पाती है, वो बहुत ज़्यादा परेशान करती है। यहाँ पे आपकी इनकम भी कम है, आपकी सैलरी भी कम है, फिर भी आपको उस इनकम और सैलरी में से पत्नी को maintenance देना पड़ रहा है। यहाँ पे आपकी कोई गलती भी नहीं है, पत्नी ने यहाँ पे गलती की है, वो आपको छोड़ के गई है, यहाँ पे उसकी मनगढ़ंत कोई साजिश है इसलिए वो आपको छोड़ के गई है। और छोड़ के जाने के बाद में आपने पूरी कोशिश की है उसको साथ में लाने की, उसको अपने पास में रखने की, फिर भी वो नहीं आ रही है और यहाँ पे वो बहाने पे बहाने लगा रही है। उसके बाद में वो आपके ऊपर maintenance का केस कर दी है, कोर्ट के द्वारा maintenance लगा दिया गया है। तो यहाँ पे इससे बड़ी बुरी बात और आपके लिए क्या हो सकती है, क्योंकि यहाँ पे आपकी गलती नहीं है फिर भी आपको ये सज़ा मिल रही है, maintenance की सज़ा मिल रही है। तो यहाँ पे ये आपके लिए बहुत ही दुख की बात हो जाती है। दूसरी बात इसमें यह होती है कि आपकी पत्नी छोड़ के गई है, आपको लग रहा है कि आपके ऊपर maintenance का केस करने वाली है, तो उस maintenance के केस को आप कैसे चैलेंज कर सकते हैं, वो लगने वाला जो maintenance है उसको आप कैसे रुकवा सकते हैं। तो यहाँ पे मैं डिटेल में आपको बता देता हूँ। एक वकील होने के नाते आपका पूरा साथ दूंगा। maintenance केस के अंदर आप किस तरीके से उस maintenance को रुकवा सकते हैं, उस maintenance को पूरी तरह से बंद करवा सकते हैं। तो यहाँ पे मैं बता देता हूँ कि आपकी जब गलती ही नहीं है, आपको इतनी बड़ी सज़ा मिल रही है maintenance की, तो इसके लिए आपको पहले सतर्क होना बहुत ही ज़रूरी है।
सतर्क रहते हुए आपको क्या करना जरूरी है, यहाँ पे मैं बता देता हूँ कि आपकी पत्नी का जब ऐसा व्यवहार है, वो आपके साथ नहीं रहना चाहती है, इसलिए तो आपको छोड़ के गई है। तो यहाँ पे जब वो छोड़ के गई है तो यहाँ पे उसकी बहुत बड़ी गलती है, बहुत बड़ी गलती है। वो आपके साथ में कुछ ना कुछ करके और फिर ही वो वहाँ पे जाती है और फिर बाद में maintenance का केस करती है। यानी कि अपने पीछे ज़रूर कुछ ना कुछ सुराग वो ज़रूर छोड़ के जाती है। जब तक वो आपके साथ में रहती है तो आपके साथ में अभद्र व्यवहार करती है, आपको गाली गलौज निकालती है, आपको धमकी देती है। कई पत्नियां तो ऐसी होती है कि कई लोगों के बीच में चप्पल वगैरह निकाल के मारपीट तक करने लग जाती है। जब इतना अभद्र व्यवहार वो कर सकती है, समाज के अंदर आप बैठते हैं, कई लोगों के बीच में आप बैठते हैं और उन लोगों के बीच में आपको अपमानित कर देती है, आपके साथ में अभद्र व्यवहार करने लगती है, आपको अपमानित करने लगती है और यहाँ पे घर परिवार के अंदर भी आपका रहना मुश्किल कर देती है। तो ये सभी एक मेंटल क्रुएल्टी के अंदर आते हैं, यानी कि आपके साथ में वो मेंटल क्रुएल्टी कर रही है, आपका घर में रहना मुश्किल कर रखी है और फिर भी वो इन सभी कामों को करते हुए भी वो आपको बिना वजह छोड़ के चली गई है और यहाँ पे फिर जाके maintenance का केस कर दी है। तो यहाँ पे मैं आज आपको बता देता हूँ कि अगर उसने ऐसा सब कुछ व्यवहार आपके साथ में किया है, उसका आपके पास में कोई भी प्रूफ है, कोई भी सबूत है, तो उसके आधार पे आप उन सबूतों को, जो मेंटल क्रुएल्टी के सबूत हैं, उनको आप maintenance केस के अंदर लगा के और उस maintenance को बंद करवा सकते हैं। क्योंकि maintenance के जो केसेज होते हैं, जैसे 125 CrPC का केस हो गया और यहाँ पे सेक्शन 24 में भी maintenance की डिमांड करती है, तो ऐसे जो maintenance के जो केसेज आते हैं उनके अंदर ये साफ-साफ क्लियर किया गया है कि अगर पत्नी गलत है और फिर भी वो maintenance की डिमांड करती है तो यहाँ पे उसका maintenance नहीं बनेगा, उसका maintenance नहीं बनेगा। तो यहाँ पे पत्नी की गलती है, वो आपके साथ में मेंटल क्रुएल्टी करी है, तो इन बातों के अगर आपके पास में कुछ भी एविडेंस या सबूत है तो ज़रूर इन सबूत एविडेंसों को आपको maintenance केस के अंदर लगाना है, वहाँ पे बिल्कुल साबित करना है। अगर आप वहाँ पे साबित कर देते हो तो आपको पत्नी को maintenance देने की आवश्यकता नहीं है, आप उस maintenance को बंद करवा सकते हैं और maintenance देने से बच सकते हैं। तो ये सबसे इम्पोर्टेंट बात है, अगर ये एविडेंस है तो डरने की कतई भी आवश्यकता नहीं है। और अब यहाँ पे मैं आपको दूसरा एविडेंस बता देता हूँ, दूसरा तरीका बता देता हूँ, जो भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट तरीका है। ये भी अगर आपके पास में है तो आप maintenance देने से बच सकते हैं और maintenance को बंद करवा सकते हैं। यहाँ पे मैं क्लियर कर देता हूँ कि बिना वजह मनगढ़ंत कहानियों के तौर पे ही अगर पत्नी आपकी पुलिस कंप्लेंट कर देती है, पुलिस में शिकायत कर देती है, बार बार वो आपके ऊपर ऐसे ही झूठे केस करती रहती है, वो पुलिस में कंप्लेंट देती रहती है, पुलिस में आपकी शिकायत करती रहती है, पुलिस में आपकी एफआईआर करवाती रहती है या फिर कोर्ट से आपकी कंप्लेंट करवाती रहती है, फिर भी वो उस बात को साबित नहीं कर पाती है, वो साबित नहीं कर पाती है और यहाँ पे उसके द्वारा लगाए गए एलिगेशन वगैरह जो भी उसकी कंप्लेंट एफआईआर है वो सभी यहाँ पे खारिज हो जाती है या फिर रद्द हो जाती है। आगे उसका प्रोसीजर नहीं चल पाता है। अगर प्रोसीजर भी चल पाता है तो भी वो आगे जाके डिसमिस हो जाता है या फिर खारिज हो जाता है। तो ये एक आपके पास में सबसे बड़ा ग्राउंड बन जाता है। इसके आधार पे इनकी जो कॉपीज है, जो भी कंप्लेंट की कॉपीज है, उनको निकलवा के और यहाँ पे आप एविडेंस दे के maintenance केस के अंदर और इन आधारों से आप पत्नी को maintenance देने से बच सकते हैं। तो ये पूरी जानकारी आपके समझ में आ गई होगी तो वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए जो और लोगों को भी इस जानकारी का पता चल सके। और अभी भी अगर कोई जानकारी समझ में नहीं आई है तो वीडियो को डिस्क्रिप्शन में नंबर दिए गए हैं, स्क्रीन के ऊपर मेरे नंबर शो हो रहे हैं, अपॉइंटमेंट बुक करा के डायरेक्ट कॉल के ऊपर मेरे से बात कर सकते हैं, अपनी जो भी लीगल प्रॉब्लम है उसका सोल्यूशन पा सकते हैं। तो फिर आगे मिलेंगे आपसे नए वीडियो नए टॉपिक के साथ में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।